आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आपका बच्चा बार बार उल्टी कर रहा है तो आपको किन घरेलू उपाय को आजमाना चाहिए। कई बार बच्चे दूध पीने के बाद उल्टी कर देते हैं और कुछ बच्चे तो बार बार मुंह से दूध निकाल देते हैं। ये बात माँ को बहुत परेशान करती है। बच्चा बार बार दूध क्यों निकाल रहा है, उसे उल्टी क्यों हो रही है? आज इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर हमारी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ये बिल्कुल फ्री है। बच्चों की इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर होती है, इसलिए वो जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। कई बार बच्चों को उल्टी की दिक्कत हो जाती है और उल्टी होने पर बच्चे के शरीर में पानी की कमी जैसी कई समस्याएं होने का खतरा रहता है। छोटे बच्चे को उल्टी होना वाकई में चिंता का विषय है। बच्चों की इम्यूनिटी इतनी मजबूत नहीं होती कि वो किसी स्वास्थ्य या बीमारी से वयस्कों की तरह लड़ सकें। वायरस, फूड पॉइजनिंग या फिर मोशन सिकनेस की वजह से बच्चों को उल्टी हो सकती है। बच्चों में उल्टी को रोकने के आप घरेलू उपचार की मदद ले सकते हैं। घरेलू उपाय बच्चों के लिए सुरक्षित और हानिकारक प्रभाव से रहित होते हैं। अब बात कर लेते हैं आखिर बच्चों को उल्टी रोकने के लिए आपको कौन सा इलाज करना चाहिए। अगर आपके बच्चे को लगातार उल्टी हो रही है तो इसकी वजह से उसके शरीर में पानी की कमी और थकान हो सकती है। शरीर में तरल पदार्थों की हो रही कमी को दूर करने के लिए बच्चे को तरल पदार्थ पिलाती रहें, उसे धीरे-धीरे पानी पिलाएं। अगर आप ज़्यादा मात्रा में पानी या कोई अन्य तरल पदार्थ पिलाएंगी तो बच्चे को और ज़्यादा उल्टी होगी। उल्टी खत्म होने से कम से कम 12 घंटे बाद ही शिशु को कोई ठोस आहार दे, तब तक आप उसे वेजिटेबल सूप दे सकती हैं। जी मतली और उल्टी को रोकने के लिए अदरक बेहतरीन उपाय है। अदरक का एक टुकड़ा लेकर उसे घिस ले और फिर उसे निचोड़ कर उसका रस निकाल लें। अब इस रस में कुछ बूंदें शहद की डालें और बच्चे को दिन में दो या तीन बार चटाएं। अगला उपाय के तौर पर आप पुदीने का इस्तेमाल कर सकती हैं। कुछ ताज़ा पुदीने की पत्तियां लें और उसका रस निकाल लें। एक चम्मच पुदीने के रस में एक चम्मच नींबू का रस मिलाकर उसमें थोड़ा सा शहद डालें। अब ये मिश्रण शिशु को दें। पुदीने की ताज़ी पत्तियां बच्चों में उल्टी और मतली को रोक सकती है। गैस की वजह से अगर उल्टी हो रही है तो चावल के पानी से इसका इलाज किया जा सकता है। एक कप सफ़ेद चावल लें, उसे दो कप पानी में उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तो पानी को छानकर शिशु को पिला सकते हैं। बच्चों में उल्टी रोकने का सबसे असरकारी उपाय है इलायची। आधी चम्मच इलायची के बीजों को पीस लें और इसमें थोड़ी सी चीनी मिलाकर बच्चे को दें। इससे शिशु की उल्टी रुक जाएगी। एप्पल साइडर विनेगर में भी एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं जो मतली और उल्टी को रोकने में मददगार होते हैं। एप्पल साइडर विनेगर पेट को आराम देकर शरीर की सफाई करता है। एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर और एक चम्मच शहद को एक गिलास पानी में मिलाकर बच्चे को दिन भर में घोट घोट करके पिलाएं। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके काम आई होगी। अगर काम आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।